नमस्कार, आप देख रहे हैं NewZ World India. मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। साल 2020 ने देश को वो जख्म दिए जिससे देश अभी तक उबर नहीं पाया है। कोरोना के काल में जो जख्म देशवासियों ने झेले हैं वो हमेशा इतिहास के पन्ने में मोटे अक्षरों पर लिखे जाएंगे। लेकिन कोरोना को मात कैसे दी जाए, इसका हल भारत वैज्ञानिकों ने निकाल लिया है। जी हां, और आज देश के लिए सबसे बड़ी खुशी का दिन है। देश में कोरोना वैक्सीन का इंतजार अब खत्म हो गया है। ड्रग कंट्रोल ऑफ इंडिया ने भारत में दो कोरोना वैक्सीन को आपात इस्तेमाल की मंजूरी दे दी है। ड्रग कंट्रोल ऑफ इंडिया ने सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा विकसित वैक्सीन Covishield और स्वदेशी भारत बायोटेक की वैक्सीन Covaxin के आपात इस्तेमाल को मंजूरी दे दी है। कोरोना महामारी से लड़ाई के मद्देनजर लंबे समय से कोरोना वैक्सीन का इंतजार किया जा रहा था। ये इंतजार अब खत्म हो चुका है। इससे पहले देश में कोरोना वैक्सीन के इस्तेमाल की सिफारिश करने वाली सब्जेक्ट एक्सपर्ट कमेटी ने कुछ शर्तों के साथ दो वैक्सीन के आपात इस्तेमाल को हरी झंडी दी थी। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी एस्ट्राजेनेका द्वारा विकसित वैक्सीन को सीरम इंस्टीट्यूट Covishield नाम से भारत में उत्पादन कर रहा है। वहीं स्वदेशी वैक्सीन Covaxin को भारत बायोटेक और Indian Council of Medical Research ने विकसित किया है। DCGI ने मंजूरी मिलने के बाद देश में कोरोना वैक्सीन का इस्तेमाल शुरू हो जाएगा। केंद्र सरकार कोरोना टीकाकरण को लेकर पुरजोर तैयारियों में जुटी हुई है। इसी के मद्देनजर देश के हर राज्य, केंद्र शासित प्रदेशों में शनिवार को वैक्सीन के ड्राई रन का आयोजन हुआ। इस दौरान टीकाकरण की तैयारियों को परखा भी गया है। केंद्र शासित प्रदेशों में आयोजित मॉक ड्रिल के दौरान दो सौ छियासी सत्रों में लगभग एक लाख चौदह हजार सौ वैक्सीनेटर को प्रशिक्षित किया गया है। ड्राई रन के दौरान तमाम चीजों का आकलन भी किया गया है। Covaxin प्लेटफॉर्म कैसे काम करेगा, वेटिंग रूम में बैठने की व्यवस्था, ऑब्जर्वेशन रूम, साइड इफेक्ट होने पर टीका केंद्र पर इमरजेंसी किट और दवाओं की उपलब्धता के अलावा यदि किसी को अस्पताल में स्थानांतरित करने की जरूरत पड़े तो उसके लिए क्या व्यवस्था है, ऐसी तमाम चीजों का आकलन हुआ है। केंद्र स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने वैक्सीन को लेकर फैलाई जा रही अफवाहों से बचने की सलाह भी दी है। भारत के सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में शनिवार से कोरोना वैक्सीन का ड्राई रन शुरू हो चुका है। इसी बीच केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोविड नाइन्टीन वैक्सीन वितरण की निगरानी, डेटा रखने और लोगों को वैक्सीन के लिए रजिस्टर करवाने के लिए Co-WIN नाम से एक ऐप भी बनाई है। देश के नागरिक जो हेल्थ वर्कर्स नहीं है, वैक्सीन के लिए Co-WIN ऐप पर सेल्फ रजिस्टर कर सकते हैं, जिसके लिए उन्हें यह ऐप गूगल प्ले स्टोर या एप्पल ऐप स्टोर से डाउनलोड करनी होगी। टीकाकरण का उपयोग के लिए लॉन्च किए जाने के बाद जो लोग ऐप पर पहले से पंजीकृत होंगे उनको जल्द से जल्द वैक्सीन मिल जाएगी। जानिए Co-WIN ऐप क्या है। Co-WIN यानी कि Covid nineteen vaccine intelligence network eWIN electronic vaccine intelligence network का अपग्रेड वर्जन है और इसे प्ले स्टोर पर फ्री में उपलब्ध करा दिया गया है। स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक सरकार तीन चरणों में टीका लगवाएगी। इनमें पहले चरण में सभी फ्रंटलाइन हेल्थ केयर प्रोफेशनल और दूसरे चरण में आपातकालीन सेवाओं से जुड़े लोगों को वैक्सीन का टीका लगेगा।
राज्य सरकारें इन लोगों का डेटा इकट्ठा करने में लगी हैं। इसके बाद तीसरे चरण में उन लोगों को वैक्सीन लगाई जाएगी जो गंभीर बीमारियों का शिकार हैं। इसके लिए CoWIN ऐप के जरिए एक सेल्फ रजिस्ट्रेशन प्रोसेस की जरूरत होगी। देश के नागरिक जो स्वास्थ्य वर्कर नहीं है वो CoWIN ऐप पर रजिस्ट्रेशन मॉड्यूल के माध्यम से वैक्सीन के लिए रजिस्टर कर सकेंगे। CoWIN ऐप को गूगल प्ले स्टोर या ऐप स्टोर के जरिए डाउनलोड किया जा सकता है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि ये एप्लीकेशन अभी लॉन्च नहीं हुई है। CoWIN Website पर सेल्फ रजिस्ट्रेशन के लिए बारह photo, identity document, voter ID, Aadhaar card, driving licence, passport, pension document में से किसी एक की जरूरत होगी। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के बाद बेनिफिशियरी को रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक एसएमएस जाएगा जिसमें मिली तारीख, वैक्सीनेशन का टाइम और जगह दी जाएगी। वैक्सीन को लेकर जहां देश दमखम के साथ कोरोना को जड़ से खत्म करने में जुटा हुआ है, वहीं कोरोना महामारी में राजनीति की गुंजाइश खोजने वालों की कमी नहीं है। लेकिन समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिलेश यादव ने इसका एक अलग ही सियासी रंग दे दिया है। उन्होंने ऐलान किया है कि वह फिलहाल कोरोना की वैक्सीन नहीं लगवाएंगे क्योंकि उन्हें बीजेपी की वैक्सीन पर भरोसा नहीं है। अखिलेश के इस बयान पर जमकर ट्रोल भी हो गए हैं वो। लोगों ने उन्हें खरी खोटी भी सुनाना शुरू कर दिया। अखिलेश का यह बयान अब उनके ऊपर ही उल्टा पड़ गया है और वो अब डैमेज कंट्रोल करने में लगे हुए हैं। अखिलेश ने एक बार फिर से अपने बयान पर सफाई दी है। एसपी प्रमुख और यूपी के पूर्व सीएम अखिलेश यादव ने कहा, फिलहाल मैं टीका नहीं लगवा रहा हूं। मैं बीजेपी की वैक्सीन पर कैसे और क्यों भरोसा कर सकता हूं? जब हमारी सरकार बनेगी तो सभी को फ्री में टीका लगेगा। हम बीजेपी की वैक्सीन नहीं लगवा सकते।
देखिए, मैं तो नहीं लगवाऊंगा अभी वैक्सीन, मैंने अपनी बात कह दी, और वो भी बीजेपी लगाएगी उसका भरोसा करूंगा मैं? अरे जाओ भाई, अरे अपनी सरकार आएगी सबको फ्री वैक्सीन लगेगी, हम बीजेपी का वैक्सीन नहीं लगवा सकते।
आज की हमारी इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।